कोरोना महामारी से देश इस वक्त जूझ रहा है, संघर्ष कर रहा है, लेकिन लगता है इस बीच खुशी की बात यह है कि एक कोरोना की वैक्सीन देश ने इजाद कर ली है, जिसका नाम कंगना है। शायद शोर तो ऐसा ही लग रहा है कि वैक्सीन बन चुकी है कंगना और इसलिए लोग जो है चारों तरफ कंगना कंगना चिल्ला रहे हैं।
देखिए, ये थोड़ा संवेदनशील मुद्दा भी है, लेकिन कई बार समय हमको ऐसे चौराहे पर लाकर खड़ा करता है कि जहाँ हमको उन्माद की सुनामी के बीच खड़े होकर संतुलन की कोई बात कहने की हिम्मत जुटानी पड़ती है। हम जानते हैं कि भावनात्मक मुद्दे ज्यादा दूर तक उनका इको होता है, मैं जानता हूँ। कंगना रानाउत सुशांत केस से विवादों में आई, फिर उनका पंगा शिवसेना से हुआ, शिवसेना का पंगा उनसे हुआ और उसकी परिणति हुई कि BMC ने उनका एक मकान का कुछ हिस्सा तोड़ दिया, कहा यह अनधिकृत है, हाई कोर्ट ने उस पर स्टे दे दिया। इतनी ना बात। संजय राउत ने कंगना को जो कहा, पूरी पर गुना रख के वापस कर दिया कंगना ने, उधार तो रखा नहीं, वो भी इशू सेटल हुआ। BMC ने हथौड़ा चलाया, कोर्ट ने हथौड़ा रोक दिया, इशू सेटल्ड। फिर हंगामा क्यों? फिर ये भारत की अस्मिता की लड़ाई कैसे हो जाएगी भाई? ये कुछ सिने स्टारों का चक्कर है, सुशांत सिंह राजपूत, रिया चक्रवर्ती, कंगना रनाउत, इतने ना इशू था। और शुरुआत में हमको तो यह बताया गया था कि सुशांत की मौत कैसे हुई उसकी खोज में लगे हैं सब लोग। अब सुशांत तो गुम हो गया, वो जो पुड़िया भाँग चूरन थी वो भी गुम हो गई, गांजा चरस जो भी थी। अब बात आ गई कि वंदे मातरम, क्या वंदे मातरम पर कोई संकट है? क्या भारत माता पर कोई संकट है? क्या देश पर इसके कारण कोई संकट है? कंगना नहीं, मैं तो कहता हूँ इस देश की आधी आबादी जो मातृशक्ति है उसके साथ कहीं भी कोई अन्याय हो, गाँव में भी, तो भी ऐसा ही आक्रोश दिखना चाहिए। क्या दिखता है? आज मैं देख रहा था उत्तर प्रदेश का एक, मैं जिला मेरे दिमाग से उतर रहा है, जो हमारे पास खबरें आती उसी में देख रहा था, एक छह साल की बच्ची, एक सात साल की बच्ची, उनके साथ दुष्कर्म। क्या वो भारत माता का विषय नहीं है फिर? क्या उस पर अखाड़ा परिषद को नहीं आना चाहिए? क्या उस पर करणी सेना और बाकी सेनाओं को नहीं आना चाहिए?
ये बड़ा सवाल है। पंक्ति भेदम न कार्येत, पंक्ति भेद नहीं चलेगा, क्या नहीं आना चाहिए? एक मां बेटी ने तेल डालकर अपने शरीर को फूंक दिया इसलिए कि दबंगों ने जमीन कब्जा कर ली थी। कौन उबाल, किसने उबाल लिया? कितने लोग बोले? कितने लोग सड़क पर उतरे धनुष बाण लेके, तीर कमान लेके, घोड़ा लेके, कितने उतरे? वो मां बेटे नहीं थे, वो मां बेटी नहीं थी, नारी। और सबसे बड़ा मसला, जो मसला अदालत में से सेटल डाउन हो गया हाई कोर्ट से, या जो मसला सीबीआई के पास है, उस पर सड़क पर संघर्ष हो रहा, और जो मसला ना अदालत से तय हो सकता ना सीबीआई से कोरोना, उस पर हमारा ध्यान नहीं। पिछले सुशांत के केस के बाद से ऐसा लग रहा कोरोना खत्म हो गया, कोरोना चरम पर है, अस्पताल में जगह नहीं, होम आइसोलेशन में लोग हैं, हाहाकार मचा हुआ है, कहीं चर्चा नहीं, कोई चिंतन नहीं, कोई राष्ट्र की साझी अभिव्यक्ति नहीं दिख रही। नारा क्या लग रहा? उखाड़ पाओ तो उखाड़ लो, तो दूसरे कह रहे उखाड़ लिया, इसका कंपटीशन हो रहा है। ये 2020 का भारत है। छिहत्तर हजार लोग मर गए, छिहत्तर हजार लोग कोरोना से। चिंतन है हमको? 1200 लोग आप पिछले 24 घंटे में मरे हैं हिंदुस्तान में, 1200 से ज्यादा। छोटी संख्या है क्या? कंगना के साथ जो भी न्याय अन्याय हुआ उसके लिए उनके पास संवैधानिक उपचार हैं, और वो पढ़ी लिखी महिला है, अपने उपचार जानती है, अपने अधिकार जानती है, और हाई कोर्ट से उन्होंने रिलीफ ले ली। रही बात सुशांत की, तो सीबीआई जांच कर रही है। फिर महाराज को उतरने की जरूरत क्या ही पड़ गई नरेंद्र गिरी जी को? बोले कंगना तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। अरे महाराज, आप धर्म कर्म की बात बताओ, कंगना के संघर्ष में कहां साथ साथ घूम पाओगे? और अखाड़ा परिषद इसलिए तो बनी नहीं थे। लोक कल्याण की बात करिए, वहां तक तो मैं साथ हूं। आप कंगना के कल्याण में उसके साथ उतर जाएंगे मैदान में तो बड़ी समस्या हो जाएगी।
इसलिए मैं आज ये बहस लेके आया। एक महिला के नाते, एक प्रोफेशनल के नाते कंगना का पूरा सम्मान, उनके साथ अन्याय नहीं होना चाहिए, और अन्याय हो तो संवैधानिक उपचार उनके पास है और वो उनको अवेल कर रही है। फिर पूरे देश को उसमें कूदने की जरूरत क्या? मेडिकल सुविधाएं देश में कैसी हैं, इसके लिए कोई सड़क पर उतरा? जांच पूरी ठीक से हो रही कि नहीं, इसके लिए कोई सड़क पर उतरा? जो लोग होम आइसोलेशन में है उनके घर का राशन पानी कौन दे पहुंचाएगा, इसके लिए कोई सड़क पर उतरा? पूरा के पूरा परिवार होम आइसोलेशन में है, उनके घर दूध से लेके और सब्जी तक कौन लाएगा? किसी ने चिंता जताई? बड़े बड़े विद्वान कंगना पे भाषण दे रहे हैं, और हद तो ये बाबा सन्यासी भी उसी में चले गए। अरे महाराज, आपका काम तो यह था कि कहते कि जो जो लोग होम आइसोलेशन में है अखाड़ा परिषद उनके घर भोजन पहुंचाएगी, सो तो किया नहीं। बोले कंगना तुम संघर्ष करो। अरे कंगना को आपकी जरूरत है क्या? इसलिए आज ये मैं विषय लेके आया हूं बहुत खेद के साथ।